कोई नेता बात नहीं करेगा चाहे वो किसी पार्टी का हो मगर हम करते हैं क्या आपको पता है कि दिल्ली में पुरानी पेंशन वेवस्था को बहाल कराने के लिए हजारों की कई हजार की संख्या में सोमवार को लोग जमा हुए राहुल गांधी की रैली में जितने लोग होंगे उससे कम नहीं बलकि जादा ही अपने फेस्बुक पर पत्रकार शिशिर सुनी ने लिखा कि कोई नेता विधान पार्शद होता है और फिर वही अगर विधान सभा का चुनाओ जिद जाए और वही ये कभी ये सांसत जिद ज ले और किसी को कहीं से नहीं क्या ये ठीक है इस पर आप कब बात करेंगे तभी आप कर सकेंगे जब डिपलबी बयानों पर लतीफा बनाने में बीजी नहीं होंगे अब ये भीर देखे स्क्रीन पर हमारे सेयोगी सुशिल महापात्रा सुमवार को रामलीला मैदान में वहा कर्मचारी इतनी बड़ी संक्या में दिल्ली आये आज यही बड़ी स्टोरी होनी चाहिए थी मगर न्यूज चैनल या टीवी अपने चरित्र में लोग तंत्र विरोधी होता है ये पूरी दुनिया का सिदान्त है जन विरोधी होता है आप टाइम लगाते हैं या आपकी ग कर्मचारी थे को इदक्षिन से आया उत्तर से आया पूरब से आया पश्चिम के राज्य से आया ये कर्मचारी न्यू पेंशन स्कीम का विरोध करने के लिए पहुंचे जिसे एक जनवरी 2004 को लागू किया गया इन कर्मचारीयों का कहना है कि शुरू-शुरू में न्यू पेंशन स्कीम के बारे में ज़्यादा पता नहीं था क्योंकि तब बहुतों को पुरानी स्कीम के तहट पेंशन मिल रही थी अब पता चल रहा है कि न्यू पेंशन स्कीम के तहट में उसमें इनका हित नहीं है तो यहां पर जमा हुए है पेंशन एक मुद्दा है दुनिया भर में ये मुद्दा है समाजिक सुरक्षा का मगर भारत में इसे दरी के नीचे छिपा दिया गया पर आप देखिए कि मीडिया के बिना भी इसी समय में लोग जमा हो रहे हैं अपनी आवाज उठा रहे हैं बस यही है कि इतनी बड़ी संख्या में लोग दिल्ली में जमा हुएं और किसी को पता नहीं चलने दिया गया या नोट कीजिए कि अब लोग तंत्र में मीडिया के सरिये किस तरह से एक बड़े जनसमू की आवाज को उसकी संख्या सहीद गायब कर दिया जा रहा है गायब करने की यह प्रविर्टी पहले भी थी मगर आब इसकी दर खतरनाक तरीके से बढ़ चुकी है अगर आप सोचिए अगर जिस दिन इंप्लोई रिटार्मेंट होते हैं उस दिन शेरमाट में त्रैक आ जाता है शेरमाट में लूज हो जाती है तो उस इंप्लोई का पैसा जो उसने दिस लाग देखा खाते में शैदो दो गणते बाद आठ लाग रुपे नहीं नूब पेंशन स्कीम पूरी तरह से बाजार आधारित प्लान है जो सरकार जबर जस्ती सरकारी इंपलाई पर ठोब रही है अगर नूब पेंशन स्कीम इतनी अच्छी है तो सरकार के सांसाद और विधायक new pension scheme क्यों नहीं ले रहे हैं वो पुरानी pension का लाब क्यों ले रहे हैं एक दिन का विधायक और सांसत पूरी ताउम्र फेमली पेंशन लेता है लेकिन नई पेंशन इसकीम जो है उसमें ना तो फेमली पेंशन है ना जीपीफ है और यह पूरी तरह से बाजार आधारिक प्लान है